दढ़ी का उप्योग करते हैं और दो मिन्तों में जो है शुगर का भीमारी ए रहा ए पाउधा ए देख सकते हैं दोस्तों आप लोगों को जरूर बता दे रहा हूं और भारत के कहीं भी कोने में जंगल नमस्कार सो दोस्तों आप सब कैसे हैं आसा करता हूं कि आप सब श्रमी वाला धान वागेरा लगाए हुए हैं तो दोस्तों बहुत दिन के बाद आज फिर से मैं अपना वीडियो सूट कर रहा हूं और दोस्तों क्या रिजन था और किस काराण से जो है मैं अपना चैनल में वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था उसके बारे में भी मैं महीना हो चुकर एक महीना से जो है मैं खंबा गार रहा था यहां जटका मशीन लगाया हुँ यह सब्सक्राक हुए और अश्रपा मशीन गाया हूं दोस्तों मैं भीखेघ earhouse और यहां पर देख सकते हैं जाला बना रहा हूं और रात दिन यहां पर मेरे को रहना है और इस साइड जो है अपना चुलाव गेरा बनाएंगे और इसको जो है घेरेंगे हैना इसकी वजह से दोस्तों मैं जो है अपना ब्लोग वीडियो रियल लाइफ इस्टाइल जंगल का जड़ी बुटी के बारे में आप लोगों तक नहीं सेयर कर पा रहाता है न तो चलिए मौसम के हिस्याब से तो जंगल का जड़ी बुटी आप लोगों को दिखाऊंगा ही और साथ ही साथ मैं अपना रियल लाइब इस्टाइल भी यहां सूथ करूंगा और दिखाऊंगा एक वीडियो पहुंचाने के लिए जंगल का जड़ी बुटी यदि मिल जाए तो जंगल का जड़ी बुटी दिखाऊंगा और यहां तो रहूंगा है उसका भी वीडियो आप लोगों को देखने को इस चैनल के माध्यम से मिलेगा है ना तो देख सकते हैं दोस्तों यहां क नजारा और यहां जो है मिट्टी को जो है यहां से लेकर यहां को इधर इस साइट को जो बराबर करूंगा भाट कर यहां से लेकर वहां तक इसके बाद इसमें जो है घिरावा करूंगा और यहां पर रहने के लिए खाना अगेरा बनाने के लिए जगह भी बनाना पड़ी हैं अभी तयार नहीं हुआ है चहल देख सकते हैं मैं अभी धक हुआढू हुँ और वाकी देख सकते हैं पर्सवे जटका मसिन 20,000 लोन लिए आ और उसी पैसा से जो है जटका मसिन लाए हूँ और देख सकते हैं चालू भी है वहाँ से लेके वहाँ तक वहाँ तक दिक्रा है अलका-अलका सब देख सकते हैं करीब करीब मेरे को यहां तो इस वजह मेरे को रात इन्टेंसन होता था कि मैद जिपनां जल्दी ह Fleisch घृए करें और यहां चलता हुआ अँचे पाधा के बारे में भी बताना है मेरे को है ना तो यहां के जगा के बारे में और यहां का इस्तिक्री के बारे में आप लोगों को मैं सेयर कर ही दिया हूं और ले जाता हूं उस पौधा के बारे में आप लोगों को बताता हूं बहुत ही दिप्या बहुत ही बुरकारी पौधा है तो चलिए मेरे वीडियो में आग लेने यहां रहने के लिए खाने पीने के लिए बनाने के लिए यहां पीने लाइक है पानी नहीं है नदी है और वहां से लेके पानी लाना पड़ता है मेरे को है ना चलिए चलते हैं आप लोगों को तो दोस्तों देख सकते हैं इसी टाइप का मैं इसमें जो है घिरावा किय वाइसे तो दोस्तों इस जंगल में बारो पर कायर का जड़ी बुटी है लेकिन क्या होता है मौसम के हिसाब से जो है जड़ी बुटी मिलता है इस जंगल में है फिल हाल अगला वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा सुगर के बिमारी के लिए जड़ी बुटी बतांगा तो है तो दोस्तों पहुंच चुका हूं उस दिल्व्य पाउधा के पास दिखा रहा हूं आप लोगों को देख सकते हैं यह रहा एक पाउधा यह देख सकते हैं दोस्तों और इसकी पत्ती का बाद किया जाए तो चलिए तोड़ लेते हैं इसके बाद आप लोगों को इसके पत्ती दिखाता हूं कि किस परकार इसका पत्ती होता है और लोग दोस्तों देख सकते हैं आप लोगों को विश्वास नहीं होगा फिर भी द के नाम से जादा तर जानते हैं और क्या होता है दर्द में जो है अधिकतर काम आता है दर्द के लिए बहुत ही रामबाड दवा है इसकी बत्ति के बात किया जाए तो कुछ इसी प्रकार का होता है दोस्तों देख सकते हैं और पौधा जो है बहुत बड़ा पौधा होता है औ गाउग ग्रामिल भासा में आप लोगों को बता ही दिया हूं रकत बिरायर की नाम से जानते हैं गाउग के लोगों को पूछिएगा कि रकत बिरायर किस लिए काम आता है किस चीजों के लिए किस बीमारियों के लिए ते गाउग ग्रामिल लोग ज़रूर बताएं जब रकत इसी ने ले गया है इसको जो है सब्ता भरूआ है इसी को दर्द होता था ना तो लेकर चला गया है और ऐसे तो नीचे से लेकर उपर तक छिले हुए है बाकी साइड पचा हुआ है नाँको जो जो है कैसे करते हैं आप तो जिवता दे रहा हूं जो है ले जाकर पथल से पूट पीस कर चट्टिनी बना लिजेगा चट्टिनी बनाने के बाद इसमें आपका मुख सामने होना चाहिए इसके बाद एक भून धर्ती बाता को चुआ लिजीगा इसके बाद कीस लिजीगा देखना चन मिन्टों में जो दर्द दूर होगा करें 100 परसेंट ग्रांटी के साथ कहता हूं और आप लोगों को पूट के साथ कहता हूं देख सकते हैं कि लोग ने कितना चुछे हुए हैं मेरे पास अभी सुईड़ा नहीं हैं पुतने पिजने के लिए इसकी वज़ोंसे आप लोगों कोफोर इस कर सेवन करके नहीं दिखा तरह पा रहा हूं पर इसके बारे में आप लोगों को जरूर्च बता दे रहा हूं और भारत के कहीं condiciones में। और आप लोग भी इसका उप्योग करके अवश्य देखेंगे। और स्यान्य में का वीडियो में का हमको नहींकिन देखिप ऑडिंड देये संधल आता है। वो भी गरांटी के साथ कहता हूं एक पत्ती उसको खाएगा एक चमत सक्कर खाएगा तो उरिया जैसे लगेगा है ना उसके बारे में भी बताऊंगा कल का वीडियो में अगर यदि इस जंगल में जो है मिल जाए तो है ना दोस्तों फाइनली इस पौधा के बारे में आप सेवन जरूर करके देखे एक बार और बहुत ही फाइदामन पौधा है तो चलिए दोस्तों आज का दीवियों पौधा के बारे में आप लोगों को दिखाई दिया हूं थोड़ा सा मेरे को काम करना है अपना सो दोस्तों मैं यहां पर फाइनली आ चुका हूं अपना घर के पास देख सकते हैं कड़ेंग कड़ेंग मेरा घर बन रहा है दोस्तों पिछले एक महिना से मैं यहां काम कर रहा हूं दोसको अधान वगरा तो लगा ही लिए हैं बाकी बच चुका है इसका च्छाने वगरा तर पाल उर्पयाल जुगाड करेंगे और यहां पर मिट्यू व बचए मैं कल से हो सकता है इसको घरूंगा घराबा करूंगा क्योंकि बाहर से कुछ अंदर न दीखें हैं नयुकि यहां रहने पर thingरा भी होसकता है क्यों खत्रा क्या रहीugा दोस्तों हम लोग जंगल में रहकर है जो है खेत वेगे रहा है और यहां पर हम लोग गर्मी का धान लगाते हैं और इस साइट जो है नदी है नदी को पानी इसमें जो है सिचाई करते हैं खेतों में तो चलिए दोस्तों हमाई अभी इस मिट्टी को जो है खोद कर यहां लगा लेता हूं है न तो दोस्तों देख सकते हैं हम लोग यहां से लेकर यहां से लेकर वहां तक हम लोग अभी भाट लिये हैं कि देख सकते हैं काफी समय हो चुका है और इस साइट को देख सकते हैं हम लोग छोटा सा डव पोसे हैं एना क्योंकि रात का समय में यहां रहेंगे तो आवाज देगा ना इसकी वज़से हम लोग चोटा से डॉप पोसे हैं और यहां पर यह भी करता रहेगा मेरा भाचा जो है भाड़ता रहेगा और मैं आप लोगों को दोस्तों देख सकते हैं काफी खुबसूरत है यहां नजा रहा है यह देख सकते हैं धान वर्न लगाए यहां खेती की है तो दोस्तों यहां का मिट्टी जो है धीरी धीरी हम लोग बहुत पर यहां करेंगे ही और यहां रहने के लिए भी कुछ व्योस्ता करना पड़ेगा क्योंकि कपड़ा लेह जाना पड़ेगा घर और विछाने के लिए भी लानना पड़ेगा घर से लाएंगे घाना ऊगारा बनाने के लिए तो काफी समय हो चुका है और बहुत ज़्यादा तो नहीं बचा है भाटने के लिए कमी बचा है पर यहां जगलाने के लिए हम लोग अभी इसको पराबर करेंगे इसके बाद यहां पर आग जगलाएंगे और अभी मेरा भाचा जो है माटी कोड रहा है देख सकते हैं और फाइनली वहां तक वहां से लेकर वहां तक बचा हुआ है उसको जो है राम से भाठेंगे तक करीब पर पांच बजने वाला ही है तो चलिए आज का वीडियो यही तक करते हैं फिर से मिलेंगे अगला वीडियो में तो आज का इस ब्लोग वीडियो यदि पसंद आये तो प्यारा सा लाइक करना ना भूले और मेरे यूटूब चैनल में नए होंगे तो चैनल को सिस्ट नहीं रहेगा बाई बाई दोस्तों